27 नवंबर 2020। दोस्तों, ये तारीख iran की गवर्नमेंट शायद ही कभी भूल पाएगी, क्योंकि इस दिन ना सिर्फ ईरानियन न्यूक्लियर प्रोग्राम के चीफ mohsen fakhrizadeh का मर्डर हुआ था, बल्कि उनके साथ-साथ iran का न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप करने का सपने को भी बड़ा झटका लगा था। iran के प्रोमिनेंट साइंटिस्ट में से एक mohsen fakhrizadeh न्यूक्लियर फिजिसिस्ट थे। उन्हें iran father of bomb भी माना जाता है। 27 नवंबर को तेहरान के पास उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उनके मर्डर की खबर ने न सिर्फ ईरानियन गवर्नमेंट को शॉक कर दिया था, बल्कि पूरी दुनिया उनके मर्डर के रहस्य को समझ नहीं पा रही थी। इंटरेस्टिंग बात यह है कि iran ने israel के फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी mossad पर डॉक्टर fakhrizadeh के असैसिनेशन का आरोप लगाया था, पर israel ने इस आरोप को न कभी एक्सेप्ट किया और न कभी इससे इनकार किया। खैर, रिसेंटली israel के एक न्यूज़पेपर ने mohsen fakhrizadeh के असैसिनेशन की डिटेल्ड कहानी शेयर की। ये कहानी किसी बॉलीवुड मूवी की स्क्रिप्ट से कम नहीं थी। न्यूज़पेपर के अकॉर्डिंग israel के फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी mossad ने एक निसान पिकअप ट्रक पर large satellite operated artificial intelligence assisted machine gun को यूज़ करके 1000 माइल की दूरी से इस ऑपरेशन को अंजाम दिया था। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम mohsen fakhrizadeh की मिस्टीरियस डेथ को डिकोड करेंगे और उसके साथ हम उनके असैसिनेशन से जुड़े फैक्ट्स का भी एनालिसिस करेंगे। साथ में इस वीडियो की मदद से हम मिडिल ईस्ट की जियोपॉलिटिक्स को भी समझने की कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श और स्वागत है आपका studyiq में। दोस्तों, mohsen fakhrizadeh का जन्म 1958 में iran के एक शहर कोम में हुआ था। 1987 में शहीद बेहेश्ती यूनिवर्सिटी से न्यूक्लियर फिजिक्स में बीएससी के बाद उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ इस्फहान से nuclear radiation and cosmic rays में अपनी पीएचडी कंप्लीट की। fakhrizadeh Islamic revolutionary guard corps का भी हिस्सा थे। उनके करियर की शुरुआत 1991 में इमाम हुसैन यूनिवर्सिटी में फिजिक्स प्रोफेसर के तौर पर हुई, लेकिन 2007 में यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुश के अंडर किए गए सीआईए के असेसमेंट के अकॉर्डिंग fakhrizadeh की एकेडमिक पोजीशन सिर्फ एक कवर स्टोरी थी और असल में वो iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हेड थे। 2007 में द संडे टाइम्स में लीक हुए iran की field for the expansion of deployment of advance technology के डॉक्यूमेंट से पता चलता है कि यह ऑर्गेनाइजेशन iran के लिए न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप कर रही थी और इस प्रोग्राम के चेयरमैन fakhrizadeh थे। यूएस और israel के अकॉर्डिंग 1989 से 2003 तक चले iran के secret nuclear arms programme Amad को भी fakhrizadeh ही लीड कर रहे थे। इतना ही नहीं, fakhrizadeh को israel और western countries father of Iran nuclear weapons programme भी मानते थे। iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम में उनके इंपॉर्टेंस को हम इस बात से समझ सकते हैं कि इस प्रोग्राम में उनकी इन्वॉल्वमेंट रोकने के लिए 2008 में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और यूनाइटेड स्टेट्स ने उन पर सैंक्शंस लगाते हुए उनके एसेट्स फ्रीज कर दिए थे।
यूनाइटेड स्टेट्स के अकॉर्डिंग 2010 में fakhrizadeh द्वारा स्टैब्लिश किया गया defensive innovation and research organisation भी न्यूक्लियर वेपन्स के डेवलपमेंट पे काम कर रहा था। इन एलिगेशंस के बावजूद iran किसी भी तरह के न्यूक्लियर वेपन को डेवलप करने से इनकार करता रहा है। दोस्तों, इससे पहले कि हम mohsen fakhrizadeh के असैसिनेशन की कहानी को समझें, आइए पहले उन रीजंस को समझते हैं जिनके चलते यूएसए और israel हमेशा से एक न्यूक्लियर पावर्ड iran के खिलाफ रहे हैं। दोस्तों, iran को यूएसए और israel दुनिया के लीडिंग टेररिस्ट स्पॉन्सर देश के तौर पर देखते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि iran कई सालों से हिजबुल्लाह और हमास जैसे कई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फाइनेंशियल और ऑपरेशन सपोर्ट देता रहा है। अमेरिका और israel जैसी कंट्रीज को डर है कि यदि iran न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप कर लेता है तो वो उस टेक्नोलॉजी और नो हाउ को एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स के साथ शेयर कर सकता है, जिसके कारण मिडिल ईस्ट में इंस्टेबिलिटी पैदा होगी और वॉर जैसी सिचुएशंस भी क्रिएट हो सकते हैं। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स रिसेंटली एक नेट ऑयल एक्सपोर्टर बना है, लेकिन उसकी इकोनॉमी अभी भी इंटरनेशनल ऑयल मार्केट की स्टेबिलिटी पर डिपेंड करती है। इंटरनेशनल ऑयल मार्केट में स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए अभी भी मिडिल ईस्ट से ऑयल के कंटिन्यूअस और स्टेडी एक्सपोर्ट की आवश्यकता है। पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के बीच मौजूद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से दुनिया का 30% ऑयल फ्लो होता है। एक nuclear powered Iran Strait of Hormuz को ब्लॉक कर अमेरिका की इकोनॉमी के लिए खतरा बन सकता है। इसके अलावा जहां एक और अमेरिका की लड़ाई अपनी इकोनॉमी की स्टेबिलिटी मेंटेन करने की है, तो वहीं दूसरी तरफ israel के लिए iran सबसे बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट भी है। इस थ्रेट को हम ईरानियन लीडर्स के उन स्टेटमेंट से समझ सकते हैं जिसमें उन्होंने israel को वर्ल्ड मैप से वाइप आउट करने की बात कही है। israel का आरोप है कि iran कई दशकों से हिजबुल्लाह और हमास जैसे टेररिस्ट ग्रुप्स को israel पर अटैक करने के लिए फंड्स प्रोवाइड करता रहा है। दोस्तों, iran सिर्फ israel और अमेरिका के लिए थ्रेट नहीं है, बल्कि iran पर यमन में रिबल इंसर्जेंट ग्रुप्स को सालों से स्पॉन्सर करने के भी आरोप हैं। सीरिया में भी उसका इन्वॉल्वमेंट किसी से छुपा नहीं रहा है। israel और अमेरिका की माने तो न्यूक्लियर पावर्ड iran पूरे विश्व के लिए खतरा बन सकता है। लेकिन दोस्तों, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। यदि iran के नज़रिए से देखें तो ये लड़ाई उसके एग्जिस्टेंस को बचाने की है। दोस्तों, मिडिल ईस्ट को दो मेजर पावर्स रूल कर रही हैं, सऊदी अरेबिया और iran. एक और जहां सऊदी अरेबिया को सुन्नी मेजोरिटी वाली अरब पॉपुलेशन रूल कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ iran की पर्शियन पॉपुलेशन को शिया मेजोरिटी रूल करती है। सऊदी अरेबिया और iran के बीच रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट दशकों से चला आ रहा है, पर अब ये लड़ाई सिर्फ रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट की ही नहीं, बल्कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को कंट्रोल कर मिडिल ईस्ट में अपना डोमिनेंस स्टैब्लिश करने की भी है। पर्शियन गल्फ में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के थ्रू मिडिल ईस्ट का 90% ऑयल पास होता है और आज ये स्ट्रेट iran और सऊदी अरेबिया के बीच एक इकोनॉमिक लड़ाई का केंद्र है। दोस्तों, आइए अब उन रीजंस को समझने की कोशिश करते हैं जिनके कारण iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोकने के लिए mohsen fakhrizadeh को ही टारगेट किया गया। दोस्तों, किसी भी न्यूक्लियर बॉम्ब को क्रिएट करने के तीन स्टेजेस होते हैं।
पहले स्टेज में फिसाइल मटेरियल को प्रोड्यूस किया जाता है। iran के केस में यह मटेरियल यूरेनियम है। दूसरे स्टेप में प्रोड्यूस किए गए फिसाइल मटेरियल को वॉरहेड में शेप किया जाता है। फाइनल स्टेज में इस वॉरहेड को एक means of delivery, for example missile से अटैच किया जाता है। iran को न्यूक्लियर वेपन बनाने से रोकने के लिए israel और अमेरिका इन तीनों ही स्टेजेस पर अटैक कर रहे हैं। अगस्त 2020 में iran की यूरेनियम इनरिचमेंट साइट नतांज में आग लगाकर उसे डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की गई थी, जो न्यूक्लियर बॉम्ब फॉर्मेशन के फर्स्ट पार्ट का हिस्सा है। न्यूक्लियर बॉम्ब की थर्ड स्टेज से related Iranian military chief major general Qasem Soleimani थे, जिनका काम न्यूक्लियर वॉरहेड को मिसाइल से जोड़ना था। उनकी डेथ iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम के थर्ड स्टेज को डिस्ट्रॉय करने के लिए की गई थी। डॉक्टर fakhrizadeh का असैसिनेशन न्यूक्लियर बॉम्ब फॉर्मेशन के सेकेंड स्टेज को डिस्ट्रॉय करने के मकसद से की गई है। कुछ एनालिस्ट का मानना है कि mohsen fakhrizadeh का असैसिनेशन ईरानियन न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोकने के मोटिव से नहीं किया गया था, बल्कि ये इसलिए हुआ क्योंकि israel यूएस प्रेसिडेंट बाइडन के इलेक्ट होने के बाद 2015 के Iran nuclear deal joint comprehensive plan of action में अमेरिका के फिर से शामिल होने की पॉसिबिलिटी को ख़त्म करना चाहता था। 2004 से israel की foreign intelligence agency Mossad Iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम्स को रोकने के लिए काम कर रही है। 2010 से 2012 के बीच mossad ने iran के चार nuclear scientist Masoud Ali Mohammadi, Majid Shahriari, Dariush Rezaeinejad और मुस्तफ़ा अहमदी रोशन को असैसिनेट किया है। दोस्तों, mohsen fakhrizadeh भी अब इन्हीं नामों में से एक है। fakhrizadeh mossad के टारगेट पर पिछले 14 सालों से थे। 2009 में भी उन्हें मारने के लिए mossad ने प्लान बनाया था, लेकिन अननोन रीजंस की वजह से लास्ट मिनट पर इस प्लान को रोक दिया गया। कहते हैं कि mohsen fakhrizadeh के मर्डर की प्लानिंग 2018 में फिर से स्टार्ट हो गई थी। 2015 में अमेरिका के साथ न्यूक्लियर डील साइन करने के बाद 2017 में iran ने अपनी सीक्रेट न्यूक्लियर वेपन्स की फाइल्स को सदर्न तेहरान के पास सिचुएटेड सोहराबाद डिस्ट्रिक्ट में छिपा लिया। 2018 में mossad ने iran के कैपिटल तेहरान के पास सिचुएटेड इस डिस्ट्रिक्ट में एक सीक्रेट ऑपरेशन एग्जीक्यूट किया। इस ऑपरेशन का मकसद iran के न्यूक्लियर फाइल्स को चुराना था। एक साल तक तेहरान के पास सिचुएटेड वेयर हाउस की निगरानी करने के बाद mossad के स्पाइज ने 32 जायंट सेफ्स में रखे हुए iran के न्यूक्लियर सीक्रेट्स को चुराने में कामयाबी हासिल की। अप्रैल 2018 में एक टेलीवाइज प्रेजेंटेशन के थ्रू तत्कालीन Israeli prime minister Benjamin Netanyahu ने इन्हीं डॉक्यूमेंट्स को एविडेंस के तौर पर प्रोजेक्ट करते हुए iran के न्यूक्लियर वेपन डेवलपमेंट के प्लान को रिवील किया। iran के न्यूक्लियर प्लान को रिवील करते हुए उन्होंने बताया कि इस प्लान को Iranian nuclear scientist Fakhrizadeh lead कर रहे हैं। उन्होंने अपनी स्पीच में जोर देते हुए कहा, रिमेंबर दैट नेम fakhrizadeh.
2018 में शायद ही किसी ने सोचा होगा कि Israeli prime minister Benjamin Netanyahu की statement remember that name Fakhrizadeh का एक्चुअली मीनिंग क्या था। israel के ऑफिशियल्स ने 2019 के एंड तक mohsen fakhrizadeh को असैसिनेट करने का प्लान प्रिपेयर कर लिया था। मार्च 2020 में जब दुनिया कोरोना वायरस से लड़ रही थी, तब israel इस ग्लोबल डिजास्टर के बीच अपने सबसे इंपॉर्टेंट ऑपरेशन को अंजाम दे रहा था। इस ऑपरेशन में mossad के लिए काम करने वाले ईरानियन और इजरायली एजेंट्स के 20 से भी अधिक ऑपरेटिव्स शामिल थे। मार्च 2020 में israel द्वारा एक सर्वेलेंस ऑपरेशन लॉन्च किया गया, जिसका मकसद mohsen fakhrizadeh की डेली एक्टिविटीज को कैप्चर करना था। आठ महीने तक चले इस ऑपरेशन में डेली mohsen fakhrizadeh की एक्टिविटीज को नोट करने के बाद उन्हें मारने के लिए अबसर्द शहर की ओर जाने वाले हाईवे को चुना गया। 27 नवंबर 2020 को mohsen fakhrizadeh जब अपनी वाइफ के साथ iran के अबसर्ड सिटी में सिचुएटेड अपने वैकेशन विला पर जाने के लिए निकले तो उनकी सिक्योरिटी ने उन्हें इन्फॉर्म किया कि उन पर हमला हो सकता है और उन्हें अपना प्लान पोस्टपोन कर लेना चाहिए। लेकिन mohsen fakhrizadeh ने इस वार्निंग को इग्नोर करते हुए अपनी वाइफ के साथ जाने का फैसला किया। mossad के लिए काम करने वाले ईरानियन एजेंट्स ने अबसर्ड को मेन हाईवे से जोड़ने वाले रोड के किनारे एक निसान जामियात पिकअप ट्रक पार्क कर दिया था। इस ट्रक में सैटेलाइट से ऑपरेट होने वाली Belgian design F N M A G machine gun लगाई गई थी। ये 7.62 कैलिबर वाली मीडियम मशीन गन एक मिनट में 600 राउंड फायर करने में सक्षम है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि ये वही मशीन गन है जिसका प्रयोग यूएस आर्मी और मरीन कॉर्प्स करते हैं। इस मशीन गन को उसकी पेनिट्रेटिंग एबिलिटीज की वजह से चुना गया था। ये मशीन गन इतनी पावरफुल है कि रीडायरेक्ट या डिफ्लेक्ट हुए बिना किसी भी कार के सेफ्टी ग्लास या विंडशील्ड को पेनिट्रेट कर सकती है। इस मशीन गन को israel से iran तक ले जाना आसान नहीं था। मशीन गन, रोबोट और उनसे रिलेटेड सभी कंपोनेंट्स को पीसेस में ब्रेक करके iran में स्मगल किया गया था और iran पहुंचने के बाद इन पार्ट्स को असेंबल कर निसान ट्रक में छुपा लिया गया था। इस ट्रक में मशीन गन के साथ मल्टीपल कैमराज और एडवांस रोबोटिक अपरेटस फिट किए गए थे, जिससे mohsen fakhrizadeh को आइडेंटिफाई किया जा सके। ऑपरेशन के कंप्लीट होने के बाद एविडेंसेस को मिटाने के लिए ट्रक में एक्सप्लोजिव भी अटैच किए गए। तेहरान से थाउजेंड माइल्स दूर israel में mossad के एजेंट्स mohsen fakhrizadeh की हर एक्टिविटी को नोट कर रहे थे। तीन बजकर तीस मिनट पर mohsen fakhrizadeh की कार अबसार्ड की तरफ जाने वाले हाईवे पर टर्न लेने के लिए रुकती है। तभी रोड के किनारे खड़े निसान पिकअप ट्रक में लगे कैमरा ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से mohsen fakhrizadeh को आइडेंटिफाई किया। mossad के एजेंट्स थाउजेंड माइल्स की दूरी से मशीन गन को ऑपरेट कर रहे थे, क्योंकि ये ऑपरेशन सैटेलाइट की मदद से ऑपरेट किया जा रहा था।
सैटेलाइट कमांड की वजह से एक्सपेक्टेड गन फायर और एक्चुअल गन फायर के बीच का टाइम 1.6 परसेंट से डिले हो गया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ही मदद से सैटेलाइट कमांड की वजह से होने वाले 1.6 सेकंड के डिलेस को एलिमिनेट किया गया। इतना ही नहीं, fakhrizadeh की कार की स्पीड और फर्स्ट राउंड फायर होने के बाद गन के पोजीशन में आए किसी भी तरह के चेंज को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर उसे भी एलिमिनेट कर दिया। कार जब डेजिग्नेटेड स्पॉट पर पहुंची तो थाउजेंड माइल्स दूर israel में mossad के एजेंट्स ने satellite operated hyper accurate gun से ओपन फायर स्टार्ट कर दी। fakhrizadeh पर एक के बाद एक थर्टीन बुलेट्स फायर हुई, जिनमें से फाइव बुलेट्स उन्हें लगी। इस ऑपरेशन की एक्यूरेसी हम इस बात से समझ सकते हैं कि कार में उनसे सिर्फ दस इंचेस की दूरी पर बैठी उनकी वाइफ को एक भी गोली नहीं लगी। mohsen fakhrizadeh की सिक्योरिटी के लिए मौजूद सिक्योरिटी पर्सनल्स कुछ भी समझ पाते उससे पहले ही मोहसिन की डेथ हो गई। प्लान के अकॉर्डिंग ऑपरेशन की कंप्लीट होते ही निसान ट्रक को एक्सप्लोजिव से डिस्ट्रॉय कर दिया गया। इससे पहले कि Iranian government Fakhrizadeh murder case की इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती, इस ऑपरेशन में इन्वॉल्व सभी ऑपरेटर्स iran छोड़ चुके थे। mohsen fakhrizadeh के असैसिनेशन से iran के so called secret nuclear program को रिवाइव होने में समय लगेगा। israel के अकॉर्डिंग iran को fakhrizadeh का रिप्लेसमेंट ढूंढने में लगभग छह साल तक का वक्त लग सकता है। दोस्तों, जहां israel, अमेरिका और सऊदी अरेबिया जैसी कंट्रीज का मानना है कि iran न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप कर रहा है और ये विश्व के लिए चिंता की बात है, तो वहीं कुछ एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि ये देश iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम को एग्जैजरेट कर रहे हैं। fakhrizadeh के मर्डर से ये भी साफ हो गया है कि हम अब रिमोट कंट्रोल्ड वॉरफेयर की तरफ बढ़ रहे हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच जैसी ऑर्गेनाइजेशंस और साइंटिस्ट के मिलिट्री में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से पैदा होने वाले खतरों के वार्निंग्स के बावजूद आज सभी कंट्रीज एआई की रेस में दौड़ रही हैं। टेक्निकली एडवांस कंट्रीज जैसे China, Israel, Russia, South Korea और अमेरिका इसका फ़ायदा उठाकर बाकी देशों के लिए एक खतरा बन सकती हैं। तो दोस्तों, ये थी कहानी mohsen fakhrizadeh के असैसिनेशन की। दोस्तों, वॉरफेयर में एआई के प्रयोग को लेके आपका क्या ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।